स्वागत है आपका India News पे। मैं हूं आपके साथ रजत राकेश टंडन और आप देख रहे हैं मुझे जवाब चाहिए। आज मुझे जवाब चाहिए का सब्जेक्ट होगा कि नगरोटा में जो कुछ हुआ, क्या ये pakistan की सरकार, सेना, I S I और आतंकवादियों का दिवालियापन है, बौखलाहट है? कुछ नहीं कर पाए एक साल से, तो कोशिश करी कि पीठ पर खंजर मारे, लेकिन सेना ने उसको भी निस्तो नाबूद कर दिया। हमारे साथ एक बड़ा पैनल होगा समझने के लिए कि pakistan की इस कायराना हरकत के लिए भारत को अब जवाब कैसे देना चाहिए, भारत को आगे क्या कदम उठाना चाहिए कि इस तरीके से आतंकवादियों का फिल्ट्रेशन ना हो। लेकिन उससे पहले एक बड़ी खबर आ रही है बिहार से। बिहार की खबर का रुख कर लेते हैं। बिहार के शिक्षा मंत्री मेवालाल चौधरी ने दे दिया इस्तीफा। मेवालाल चौधरी पर लगे हैं भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप, अब नियुक्ति घोटाले का आरोप है उनके ऊपर। साथ ही साथ शिक्षा मंत्री उनको बनाया गया था। वहां की अपोजिशन पार्टीज ने नीतीश सरकार को, सुशासन बाबू को इस पर घेरा था। India News ने बाकायदा एक लंबी चौड़ी विश्लेषण इस पर दिखाया था। हम लगातार इस खबर को फॉलो कर रहे थे और गंभीरता से दिखा रहे थे और लगातार हम इस मेवालाल चौधरी को फॉलो भी कर रहे थे। जब वो मिलने गए थे वशिष्ठ नारायण से, उस वक्त भी India News था, उन्होंने पूछा था तो उन्होंने साफ कहा था मेरे ऊपर कोई आरोप नहीं है, लेकिन आरोप नहीं होता तो आज इस्तीफे की नौबत नहीं आती। यानी सरकार बनते ही पहला झटका नीतीश कुमार को मेवालाल के रूप में। हमारे साथ न्यूज रूम से रोहित पुरोटा जुड़ गए। सीधे रोहित के पास सीधे रोहित के पास चलेंगे। रोहित, पहला झटका सुशासन बाबू को, और ये होना था क्योंकि एक नहीं दो नहीं भ्रष्टाचार के आरोप थे, नियुक्ति के आरोप थे, अब भवन बनाने का आरोप था और साथ ही साथ जिस स्थिति में उनकी पत्नी की मौत हुई थी उसको लेकर भी एक I P S की चिट्ठी बिल्कुल सोशल मीडिया पर वायरल थी। हमने भी उस चिट्ठी को दिखाया था जो साफ इशारा कह रहा था कि मौत के पीछे रहस्य, यानी एक नहीं दो नहीं तीन तीन आरोप थे। आखिरकार इस्तीफा हुआ।
बिल्कुल देखिए रजत, जिस मोरालिटी की बात करते हैं सुशासन बाबू नीतीश कुमार, उसी मोरालिटी का दबाव था, नैतिकता का दबाव था नीतीश कुमार पर। पहले ही दिन से हमने देखा था कि आर जे डी और तेजस्वी लगातार हमलावर थे। जब दस तारीख को शपथ दिलाई गई थी मेवालाल चौधरी को शिक्षा मंत्री के तौर पर, तभी लगातार जो विपक्ष था वो हमलावर हो गया था और एक के बाद एक जो घोटाले वो खुलकर सामने आने लगे थे। और देखिए जो जो एलिगेशंस हैं वो बड़े संगीन हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि मेवालाल चौधरी अभी जमानत पर बाहर चल रहे हैं। तो इसी बात को लेकर तेजस्वी यादव ने सवाल भी उठाया था कि एक ऐसा शख्स जो कि अभी जमानत पर बाहर चल रहा है, जिस पर जिस पर आरोप है भवन निर्माण में भ्रष्टाचार का आरोप है, धांधली का आरोप है, गड़बड़ी का आरोप है, जिस पर आरोप नियुक्ति घोटाले में आरोप है। क्योंकि देखिए दो हज़ार दस से दो हज़ार पंद्रह तक जो कृषि विश्वविद्यालय भागलपुर का, वहां पर वी सी रहे थे और उस दौरान दो हज़ार बारह में भर्तियां हुई थी, दो सौ इक्यासी भर्तियां निकाली गई थी और इन दो सौ इक्यासी भर्तियों में एक सौ छियासठ भर्तियां की गई थी। लेकिन देखिए यहीं पर खेल हुआ था। आरोप यह लगा था कि जिनके नंबर कम आए थे उनको तो अपॉइंट कर दिया गया, नियुक्ति दे दी गई, लेकिन जिनके नंबर ज्यादा थे उनको फेल दिखा दिया गया, जो कि जिस जो अभी पूरी तरह से अभी जांच इस पूरे मामले में चल रही है। इस मामले में जो केस था वो दर्ज था मेवालाल चौधरी के ऊपर। इसके अलावा भवन निर्माण में धांधली का आरोप था, इस पर भी उनके अगेंस्ट कई अलग अलग धाराओं के तहत I P C के केस दर्ज है। लेकिन अभी जब ये मामला चल रहा था, जब ये दो मामले उठ रहे थे, तेजस्वी यादव ने जब दोनों मामले उठाए थे, इस दौरान एक और संगीन आरोप लगाया गया था एक पूर्व I P S Amitabh दास की तरफ से, जो कि बिहार कैडर के ही I P S हैं, और उन्होंने ये आरोप लगाया था कि जो मौत हुई थी मेवालाल चौधरी की पत्नी की, संदिग्ध हालात में मौत हुई थी, घर में जलकर मौत हुई थी, उसको लेकर उन्होंने आरोप लगाया था और डायरेक्ट डी जी पी को लेटर लिखा गया था एक्स I P S की तरफ से कि भाई बिहार पुलिस ने सुशांत मामले में तो इतना तेजी से एक्शन लिया, इतनी वाहवाही बटोरी, इस मामले की भी जांच होनी चाहिए। तो जब से यह मामला एंडोर्स हुआ उसके बाद से लगातार मुश्किलें बढ़ती जा रही थी, क्योंकि देखिए जिस सीट से अभी तारापुर सीट से मेवालाल चौधरी विधायक है दूसरी बार, उसी सीट से पहले दो हज़ार दस से लेकर दो हज़ार पंद्रह तक उनकी पत्नी विधायक रही थी और यह माना जा रहा था कि ये जो नियुक्ति घोटाला हुआ था, इस नियुक्ति घोटाले में कहीं ना कहीं बहुत सी चीजें ऐसी थी कि शायद जो उनकी पत्नी थी वो जानती थी और उनकी संदिग्ध हालात में घर में जलकर मौत हो गई थी। इसको लेकर भी तमाम सवाल उठे थे। तो एक के बाद एक इस तरह के संगीन आरोप लगते रहे। और सबसे बड़ी बात यह थी रजत की दबाव बहुत ज्यादा था, नीतीश कुमार के ऊपर बहुत ज्यादा दबाव था। मेवालाल चौधरी कुछ बोल नहीं रहे थे, वो सिर्फ ये कहकर बचने की कोशिश कर रहे थे कि मैं कोई चार्जशीटेड थोड़ी ना हूं, लेकिन आपके ऊपर इतने सारे आरोप हैं, आपको जवाब तो देना पड़ेगा। जब उनसे आरोपों पर जवाब मांगा जाता था तो वो मुंह छुपाकर भाग जाते थे, बात किसी से नहीं करते थे, बात पलट देते थे, कहते थे कि ये बात मत करो, विकास की बात करो। तो ऐसे में ये ये समझ में आ गया था नीतीश कुमार को कि इतने गंभीर आरोपों के साथ, और अभी तो सरकार की शुरुआत हुई है, बहुत ज्यादा लंबे समय तक कैरी नहीं कर पाएंगे, और क्योंकि सुशासन की आप बात करते हैं, पहले दिन से ही आप सुशासन को लेकर घिरने लगे हैं, तो तो आप बच नहीं पाएंगे। और सबसे बड़ी बात कि इस समय जो बड़ा भाई है यानी कि बी जे पी है, मुझे लगता है कि बी जे पी का भी कहीं ना कहीं एक बड़ा दबाव रहा होगा नीतीश कुमार के ऊपर, क्योंकि बी जे पी के प्रदेश अध्यक्ष हैं।
रोहित, यही समझने की कोशिश कर रहा हूं कि आखिर ये पूरा ऑपरेशन हुआ कैसे। एक आरोप था, पहले से आरोप था, बाकायदा इस पर एफ आई आर पहले से दर्ज थी। इसमें यह कहना कि कोई नई एफ आई आर हो, नई एफ आई आर नहीं थी। हाँ, नया वो लेटर था I P S का जो डी जी पी को सिंघा साहब को लिखा गया था, वो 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 आप कह सकते हैं चर्चा का विषय था, पहली बात। दूसरा, आर जे डी ने इस मुद्दे को मुखरता से उठाया था और India News लगातार इस खबर पर था, लगातार हम फोन कॉल्स कर रहे थे, वो जवाब नहीं दे रहे थे। जब वो वशिष्ठ नारायण से मिलने गए, वहां पर भी India News संवाददाता ऐश्वर्य मौजूद थे, वहां पर भी बात करने की कोशिश करी, लेकिन उन्होंने कहा मेरे ऊपर वो कोई भी आप कह दीजिए भ्रष्टाचार का आरोप नहीं है, राजनीतिक साजिश है। तो ये पूरा ऑपरेशन रोहित कैसे हुआ? क्या बी जे पी का दबाव था या नीतीश कुमार ने सुओ मोटो डिसीजन लिया कि नहीं सरकार की छवि खराब हो रही है, इस्तीफा लेना है, या बी जे पी ने कहा कि कोई जरूरत नहीं है इस तरीके के भ्रष्टाचारी को अपने कैबिनेट में रखने का, आप तुरंत निकाल दीजिए। तो ये ऑपरेशन पूरा मेवालाल को हटाने का कहां से और कैसे शुरू हुआ?
देखिए रजत, मैं आपको बताऊं, ये चौतरफा दबाव था। देखिए मीडिया पहले दिन से ही एक्टिव था, क्योंकि जैसे ये चीजें खुलकर सामने आई, क्योंकि देखिए ये कोई नई चीज तो थी नहीं। आपने एक ऐसे शख्स को आपने एक ऐसे शख्स को मंत्री पद पर बिठा दिया, वो भी शिक्षा मंत्री आपने बना दिया, जिस पर जिस पर यूनिवर्सिटी में घोटाले का आरोप है, जिस पर यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसर के घोटाले का आरोप है। और दूसरी बात यह कि आपने उस शख्स को अपनी पार्टी से निलंबित रखा था। दो हज़ार सत्रह में आपने निलंबित कर दिया था, नीतीश कुमार ने खुद निलंबित किया था दो हज़ार सत्रह में मेवालाल चौधरी को, और एक साल तक वो निलंबित रहे थे। उसके बाद उनकी पार्टी में वापसी हुई थी, वो आ, वो बैकडोर से उनकी एक तरह से वापसी कराई गई थी और दोबारा उनको टिकट थमा दिया गया। लेकिन आपने मिनिस्टर बना दिया एक ऐसे शख्स को। देखिए, मिनिस्टर पूरे प्रदेश को रिप्रेजेंट करता है एक तरीके से, और आ, कोई ना कोई लूप होल ढूंढ रहे थे तेजस्वी यादव, उनको यहां पर लूप होल नजर आया। पहले दिन से ही उन्होंने इस पर आवाज उठानी शुरू कर दी थी। मीडिया ने भी लगातार प्रेशर बनाया, हमने भी लगातार जो ऐश्वर्या हैं हमारे पटना में बने हुए लगातार वो वो ट्रैक करते रहे मेवालाल चौधरी को, आ, उनकी गाड़ी के पास पहुंचे, उनसे बात करने की कोशिश की तो सीधा जवाब उस पर नहीं दे रहे थे। तभी उन्होंने कहा था कि मैं कोई चार्जशीटेड थोड़ी ना हूं जो आप इस तरह से मेरे से सवाल पूछ रहे हैं। लेकिन वो इस बात से कैसे बच सकते हैं कि आपके अगेंस्ट दो दो एफ I R दर्ज हैं और इतनी संगीन धाराओं में एफ I R दर्ज हैं और आपके अगेंस्ट एक सीनियर I P S अधिकारी एक लेटर लिखता है, तो चौतरफा दबाव था। और दबाव बी जे पी का भी था। रजत, मैं वही बात आपको बता रहा था, क्योंकि जो बी जे पी के प्रदेश अध्यक्ष हैं संजय जायसवाल, उन्होंने डायरेक्टली तो इस पर कुछ नहीं कहा, लेकिन इनडायरेक्टली उन्होंने एक मैसेज दे दिया था कि हमारे जो मिनिस्टर हैं एन डी ए के बहुत समझदार हैं और वो सरकार पर कोई संकट आने नहीं देंगे। तो ये एक बात संजय जायसवाल का कह देना, ये अपने आप में बहुत सारी बातें अंदर समेटे हुए हैं। और देखिए, कल उन्होंने ये बात कही थी और आज मेवालाल चौधरी का इस्तीफा आ गया, तो कहीं ना कहीं बड़े भाई का दबाव जरूर रहा होगा, क्योंकि देखिए अभी सरकार बनी है, ठीक है, क्लियर मेजोरिटी से बनी है, लेकिन एक सौ पच्चीस सीटें हैं और उन एक सौ पच्चीस सीटों में भी चार हम की हैं, चार वी I P की हैं। और पिछले दिनों हमने देखा भी था कि वी I P को आर जे डी की तरफ से ऑफर भी दिया गया था। तो कहीं इन चीजों को कैश ना कर ले विपक्ष, आर जे डी इन चीजों को कैश ना कर ले, क्योंकि अगर चार विधायक भी टूट गए तो आप समझ लीजिए सरकार गई। तो अभी शुरुआत में किसी विवाद में नहीं पड़ना चाहती है एन डी ए, खासतौर पर बी जे पी, और मुझे लगता है कि सेंट्रल लीडरशिप का भी इसमें बहुत बड़ा रोल रहा होगा, जिन्होंने डायरेक्ट किया होगा कि नहीं आप इस मुद्दे को सुलझाइए और अगर इस्तीफा भी लेना पड़ता है तो लीजिए। तो ये दबाव रहा होगा नीतीश कुमार के भी ऊपर, ये दबाव बी जे पी की तरफ से भी क्रिएट किया गया, ये दबाव मीडिया की तरफ से भी क्रिएट किया गया, और उसी का नतीजा रहा कि मेवालाल चौधरी को, और आज ही देखिए देखिए आज ही उन्होंने कार्यभार संभाला, उन्होंने पद की शपथ ले ली थी दस तारीख को, लेकिन आज ही ऑफिस उन्होंने संभाला था और ऑफिस संभालते उनको इस्तीफा देना पड़ा।
लेकिन रोहित, इस्तीफा हो गया है, दो बड़े सवाल यहां से उठते हैं। पहला, क्या पॉलिटिकली एक पहला डेंट एक हफ्ते के अंदर नीतीश कुमार को लगा है, एन डी ए सरकार को लगा है, पहला डेंट लगा है कि इस्तीफा देना पड़ा है मंत्री को, वो भी शिक्षा मंत्री को बिहार के, पहला। दूसरा, अब क्या अपोजिशन जो है वो इस मुद्दे को लेकर जाएगी, लोगों को बताएगी कि देखिए भ्रष्टाचारियों को कैसे नीतीश कुमार ने अपने कैबिनेट में रखा, हमने प्रेशर बनाया, यानी राजनीतिक आप जो कह सकते हैं उठापटक है, आर जे डी को बैठे बैठाए एक मौका मिल गया है।
देखिए बिल्कुल रजत, आर जे डी को मौका नहीं, आर जे डी इसको अपनी जीत की तरह प्रोजेक्ट करेगा। आर जे डी कहेगा देखिए हमने उठाया इस मुद्दे को, नीतीश कुमार ने तो उनको उठाकर मंत्री बना दिया था, नीतीश कुमार ने तो उनको अलंकृत कर दिया था, और देखिए हमने इस मुद्दे को उठाया और कैसे इस मुद्दे को उठाने के एक हफ्ते के अंदर अंदर जो है उनको इस्तीफा देना पड़ गया। तो आर जे डी तो पूरा जो इस समय विपक्ष है वो इसको अपनी जीत के तौर पर प्रोजेक्ट करेगा। इससे इससे डबल डेंट है, आप डेंट कह रहे हैं ना, ये डेंट नहीं डबल डेंट होगा रजत। एक तो मंत्री को इस्तीफा देना पड़ा, मंत्री के ऊपर दाग था और ऊपर से अब इतना दबाव आपके ऊपर पड़ा, विपक्ष का दबाव आपके ऊपर पड़ा, तो विपक्ष इसको अपनी जीत की तरह प्रोजेक्ट करेगा और इसको पब्लिक के बीच में लेकर जाएगा। देखिए, जिसको आप सुशासन की सरकार कह रहे थे, वो पहले हफ्ते में ही देखिए क्या सुशासन निकलकर सामने आ रहा है। पहले हफ्ते में ही देखिए।
चलिए रोहित, आप नजर बनाए रखिए, हम भी नजर बनाए रहेंगे और उम्मीद यही करते हैं कि अब जब इस्तीफा हो गया है तो अब कम से कम सच सामने आएगा, निष्पक्ष तरीके से जांच होगी। जिन घोटालों का आरोप है, पत्नी की मृत्यु के पीछे जो रहस्य बताया है वहां पे उस समय तत्कालीन I P S थे, उसकी भी जांच होगी। कई सवाल हैं जो अभी अनसुलझे हैं। मुझे लगता है इस्तीफे के बाद कम से कम फेयर इंक्वायरी मेवालाल के खिलाफ हो पाएगी। बहुत शुक्रिया रोहित, आप हमसे जुड़े, आपने अपडेट्स दिया और लगातार हम इस खबर पर बने रहेंगे, लगातार हम आपको अपडेट्स देते रहेंगे कि आखिर मेवालाल के ऊपर जो आरोप है उसकी जांच और जांच की कड़ियां कहां तक पहुंची हैं। वापस आते हैं जम्मू एंड kashmir पे। जम्मू एंड kashmir के नगरोटा में सुरक्षा बलों ने चार आतंकियों को मार गिराया है। खुफिया जानकारी के बाद नगरोटा में सुरक्षा कड़ी कर दी गई है और हर नाके पर आने जाने वाली गाड़ियों की जांच शुरू हो गई है। इस दौरान सुरक्षा बलों ने बान टोल प्लाजा के पास एक नाका लगाया था। आज सुबह पांच बजे का वक्त था, एक ट्रक टोल प्लाजा पर आकर रुका। सुरक्षा बलों ने जब ट्रक की चेकिंग करनी शुरू कर दी तभी आतंकियों ने फायरिंग शुरू कर दी।
रक्षक
आवाज आप सुन सकते हैं, हम आपको वीडियो भी दिखा रहे हैं।
आखो सर रक्षक भेजो इधर।
ये वीडियो वन है, फायरिंग की आवाज है, टोल प्लाजा है और वहां वहां पर फायरिंग शुरू हो गई।
ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਡੀ ਜਾ ਰਹੀ ਨਾ ਉਹ ਜਲਦੀ ਉਹ ਘੁੰਮ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਐਸਪੀ ਸਾਹਿਬ ਗੱਡੀ ਹੈ, ਆਹੋ, ਉਹ ਘੁੰਮ ਰਹੀ ਆ ਉਹ।
रक्षक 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 आखो सर रक्षक भेजो इधर।
ਅੱਗ ਲੱਗੀ।
फायरिंग शुरू होने के बाद जंगल के इलाके की तरफ भागने की कोशिश करने लगे। ये आप वीडियो देख रहे हैं, वीडियो टू है, जहां पर ट्रक थी जिसमें चार आतंकवादी सवार थे। ग्रेनेड से हमला करने की कोशिश करी, हमला कामयाब नहीं हुआ, क्रॉस फायरिंग हुई। उसके बाद सेना ने पूरी ट्रक को विस्फोट करके उड़ा दिया। सुरक्षा बलों ने भी जवाबी फायरिंग शुरू कर दी और ट्रक में छिपे आतंकियों पर ग्रेनेड से हमला किया। काफी देर तक चली इस मुठभेड़ में चार आतंकवादी ढेर हो गए। और इस वक्त नागरोटा एनकाउंटर पर दहला देने वाली भी एक खबर आ रही है। जम्मू एंड kashmir पुलिस के आई जी मुकेश सिंह का बयान आया है, आतंकी बड़े हमले की फिराक में थे। मुकेश सिंह का बयान आया है, आई जी हैं, कह रहे हैं साहब बड़ा आतंकी हमला प्लान हुआ था, इतना असलाहा कई सालों में बरामद नहीं हुआ है, ये कहना है आई जी का। पिछले कुछ सालों के इतिहास में यह सबसे बड़ी खेप है। सैटेलाइट फोन मिलता है, बारूद मिलता है, बम मिलता है, ग्यारह ए के सैंतालीस राइफल्स भी मिली है। यानी साल भर की अगर बात करें आप तो इतनी बड़ी खेप वहां से बरामद नहीं हुई थी, बड़ी बरामदगी हुई है और चार आतंकवादी ढेर हुए।
आज सुबह पांच बजे जब चेकिंग चल रही थी तो एक ट्रक को रोका गया और जब ड्राइवर को उतारा गया तो वो वहां से फरार हो गया। शक जब हुई तो जो ट्रक था उसकी तलाशी ली गई और तलाशी के दौरान जो पुलिस और सी आर पी एफ की पार्टी थी उन पे फायर आया और जवाबी कार्रवाई शुरू की गई। इनकाउंटर के दौरान चार आतंकवादी मारे गए। इनकी शिनाख्त अभी नहीं हो पाई है। इन चारों आतंकवादियों से बहुत भारी मात्रा में असला बारूद बरामद हुआ है, जिसमें ग्यारह ए के सैंतालीस राइफल, तीन पिस्टल, उनतीस ग्रेनेड, मोबाइल फोन्स, कंपास और अन्य कई सारे डिवाइसेस और पिट्ठू बैग्स, पोचेस और भारी मात्रा में एम्यूनिशन बरामद हुआ। ऐसा लगता है कि ये जो आतंकवादी मारे गए हैं ये किसी बड़े मंसूबे को अंजाम देने के लिए इन्फिल्ट्रेट हुए थे और जम्मू से kashmir घाटी की तरफ जा रहे थे। ऑपरेशन अभी जारी है, पूरे एरिया को सैनिटाइज किया जा रहा है और शीघ्र यातायात को खोल दिया जाएगा।
हाजी साहब को आप सुन रहे थे, साफ कह रहे थे किसी बड़े मंसूबे के साथ आतंकवादी आए थे, लेकिन सुरक्षा बल तैनात थे, मुस्तैद थे। सुबह पांच बजे भी करारा जवाब दिया, निस्तो नाबूद किया चार आतंकवादियों को जो pakistan की तरफ से आए थे और माना ही जा रहा है कि ये जैश के थे। हमारे साथ एक बड़ा पैनल होगा ये समझने के लिए कि अब pakistan की बौखलाहट क्या है। pakistan कुछ भी नहीं कर पा रहा है, ना इन्फिल्ट्रेशन हो पा रही है, ना ही अपने मंसूबे में कामयाब हो पा रहा है। क्या ये pakistan की बौखलाहट है? हमारे साथ जो गेस्ट है उससे आपका तारुफ करा दें। J K S Parihar major general retired हमारे साथ होंगे, प्रफुल्ल बख्शी साहब हमारे साथ होंगे, मोहम्मद अली शाह मेजर हमारे साथ होंगे रिटायर्ड, सुमित पीर kashmir के जानकार होंगे और pakistan से हमारे साथ गुलाम अब्बास होंगे लाइव। आप सबका बहुत स्वागत है India News पर। शुरुआत गुलाम अब्बास आप ही से करता हूं। गुलाम, जिस तरीके की घटनाएं हो रही हैं, आपने देखा चार आतंकवादी थे, वहां pakistan से भेजे गए, चारों को नेस्तनाबूद कर दिया। किस बात की बौखलाहट है pakistan के अंदर अब?
हम फिर से जाएंगे, लग रहा है कुछ कनेक्शन में कमी है और शायद होनी भी चाहिए इस समय थोड़ी कनेक्शन में कमी। शुरुआत करते हैं प्रफुल्ल बख्शी साहब से। बख्शी सर, चार आतंकवादी थे, ट्रक में थे, ग्रेनेड थे, ग्यारह ए के सैंतालीस थी, सैटेलाइट फोन्स भी था, बम भी थी, बारूद भी थी। आई जी को आपने सुना, आई जी साफ कह रहे हैं एक साल में इतनी बड़ी खेप कहीं नहीं बरामद हुई जितनी बड़ी खेप थी। क्या मंसूबा था और यह मंसूबा कब तक pakistan ख्यालों में पालता रहेगा?
आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, ये बहुत बड़ी खेप थी और उनका मंसूबा वही था जो आज से बीस साल पहले था और वही कार्रवाई है जो पहले थी। मेरे को तो कार्रवाई में कोई नजर नहीं आ रहा, कोई फर्क नहीं पड़ रहा, पर हाँ फर्क देख रहा हूं। डिफेंसिव पोस्चर जो हमने लिया है, अब हमारी डिफेंसेस बहुत तगड़ी दिखाई दे रही हैं।
कुछ मुझे लगता है कनेक्शन में कमी है, हम वापस लौटेंगे प्रफुल्ल बख्शी साहब के साथ। गुलाम अब्बास pakistan से हमसे जुड़ गए हैं। गुलाम, किस चीज की है बार बार इन्फिल्ट्रेशन? pakistan की तरफ से चार आतंकवादी आते हैं, ट्रक में सवार होके आते हैं, मंसूबे बिल्कुल नोन है, चारों को नेस्तनाबूद कर दिया जाता है। किस बात की बौखलाहट है pakistan के अंदर? कोई बड़ी घटना kashmir में पिछले एक साल से नहीं हुई है। kashmir में चुनाव होने वाले हैं, पीस को और चुनाव को दहशत के अंदर लाने के लिए सब मंसूबे को पाला जा रहा है। क्या चाहता है pakistan?
अच्छा, पहली बात तो ये है कि ये आपका पॉइंट ऑफ व्यू है कि pakistan के ये, हम ये मानते हैं कि ये kashmir के रहने वाले लोग हैं जो कि कश्मीरी हैं जो आपके खिलाफ लड़ रहे हैं, पहली बात। दूसरी बात ये कि आठ लाख आपकी आप आपका पॉइंट ऑफ व्यू है, आपका पॉइंट, आप मेरी मेरी बात सुन लेना, मेरी बात सुन लें, आपको लगता है
नहीं, बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल गुलाम, बिल्कुल कश्मीरी नहीं है, ये बाहर से आए हैं। जैश जैश जैश, मेरी बात भी सुन लीजिए, आप कोई बात कहेंगे मैं उसको करेक्ट कर देता हूं, हो सकता है मेरा करेक्शन आप माने ना माने, वो आपका अपना प्रेरोगेटिव है। ये kashmir के नहीं थे, वहां के आई जी की कहिए आपको दोबारा बाइट सुनवा दूं, इन्फिल्ट्रेशन के दायरे पीछे से रास्ते से घुस के आए थे सांबा सेक्टर से और यहां पर बड़ी वारदात को देना चाहते थे।
तो मैं भी आपको यही कहना चाह रहा हूँ। अच्छा नहीं, मैंने सुन ली, मैंने सुन ली, मैं मैंने सुन ली, मैंने सुन ली, मैं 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 मेरी अर्ज।
आई जी जम्मू रेंज ने साफ कहा है कि ये जैश के ट्रेंड आतंकवादी थे, चारों आतंकवादी जैश के थे, pakistan के थे।
अच्छा, मैं मैं आपको बताता हूँ, मैं आपको मैं आपको बताता हूँ, मैं आपको एक चीज बताता हूं कि आठ लाख आपने फौज लगाई है। अभी इलेक्शंस जो kashmir में होने जा रहे हैं उसके लिए उनचास बटालियंस जो है आपकी पैरामिलिट्री फोर्सेस की नहीं आ रही है वहां पे इलेक्शंस के लिए। अगर आप आठ लाख फौज लगाकर उसके बाद उनचास मजीद बटालियन भेजकर भी आप वहां पे अमल नहीं कर पा रहे, क्योंकि आपकी सोचने का टाइम है कि आखिर क्या वजह है कश्मीरी क्यों भारत को पसंद नहीं करते, कश्मीरी क्यों Bharat को पसंद नहीं करते, ये सोचना आपकी जिम्मेदारी।
नहीं, क्रॉस फॉर गुलाम, cross cross सीज फायर का उल्लंघन हो रहा है, वहां से बारूद दागे जाते हैं, जो कॉलोनीज हैं, जो गांव हैं, साफ विजुअल्स आता है।
सीजफायर मैं आपको बताता हूँ,
हिंदुस्तानी सेना लगातार जवाब भी देती है, आपने देखा था कई बार आपने छेड़ने की कोशिश करी, उसके बाद बंकर भी उड़ाया गया, वहां पाकिस्तानी सैनिक भी ग्यारह मारे गए। प्रधानमंत्री मोदी साफ कह चुके हैं, छेड़ोगे तो छोड़ेंगे नहीं। छेड़ने की कोशिश क्यों कर रहा है?
हाँ मैं आपको बताता हूँ, अच्छा, मैं आपको बताता हूं, पहली बात तो ये कि सीज फायर का उल्लंघन की जो आप इल्जाम लगा रहे हैं, ग्यारह फौजी pakistan के शहीद हुए, एक फौजी शहीद हुआ था और छह सिविलियन शहीद हुए, लेकिन पूरा गांव हमारा जो सिविलियन आबादी थी वो तबाह हो गई थी। मैं ये नहीं कहता कि हमारी तरफ से किया गया या आपकी तरफ से किया गया, मैं ये कहता हूं जब ये सीज फायर का रिलेशन होता है किसी भी साइड से हो, उसका नुकसान किसको होता है? कश्मीरियों को होता है। जो वहां पे रहने वाले लोग हैं, आम लोग हैं, उनको वो हीट फेस करते हैं। तो इसका बेहतरीन हल तो ये है कि ना यू एन ऑब्जर्वर्स या मिलिट्री ऑब्जर्वर्स वहां पे बैठे हैं।
नहीं गुलाम, मैं मैं ये समझना चाह रहा हूं, गुलाम मैं जो समझना चाह रहा हूं आपसे, मेरे पास एक बड़ा पैनल है, वो भी आपसे आ, आ, बात करेगा, वो भी आपसे सवाल पूछेगा। मैं ये समझना चाह रहा हूं, एक साल से पीस है, कोई बड़ी आतंकवादी घटना नहीं हुई, जितनी बार आ, pakistan की तरफ से आतंकवादी संगठनों की तरफ से इस तरीके की कोशिश करी उसको नाकाम कर दिया गया, लेकिन कब तक चलेगा ये?
मैं आपको बताता हूं, पहली बात तो यह है कि आप कह रहे हैं एक साल से पीस है, पीस रहना चाहिए, लेकिन ये आप आ, आप बता रहे हैं ना, वहां पे जो आपके लीडर्स थे, महबूबा मुफ्ती ले ले या जो भी, जिनको हम पपिट लीडर्स कहते होते थे, कश्मीरी लीडर नहीं मानते थे हम उनको, हम उनको पपिट कहते थे, आज वो आपके तिरंगे हटा रहे हैं वहां से। क्या वजह बनी कि वो आपके तिरंगे हटा रहे हैं? ये कभी सोचे ना कि वहां पे हालात खराब होने की रीजन क्या है।
देखिए, उन्होंने बात मान ली, तिरंगे वाली बात महबूबा ने गलत कही थी, महबूबा का विरोध हुआ, बाकायदा प्रदर्शन हुआ, महबूबा के खिलाफ पूरे देश ने आलोचना करी, हर पॉलिटिकल पार्टी ने आलोचना करी, गुपकर की आलोचना करी और साफ कहा कि ये हमको बर्दाश्त नहीं है।
मेरी मेरी मेरी, मैं तो मैं तो आपको मैं तो मेरी मेरी बात
लेकिन उसके बाद भी मैं आपसे कहता हूं, ये हमारे देश की अपनी एक राजनीतिक मसला है, इसको pakistan से जोड़ के देखना नहीं चाहना चाहिए।
नहीं, kashmir kashmir भारत के kashmir भारत की इंटरनल मामला नहीं है।
मैं मैं
kashmir यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का अधूरा एजेंडा है।
नहीं नहीं, ये बिल्कुल नहीं माना जाएगा। kashmir हमारा था, हमारा है, हमारा रहेगा।
kashmir यूनाइटेड नेशन में, मेरी बात सुने, ये आपका ये आपका भाषण है मेरे भाई, मेरे भाई मेरी बात सुने।
आपका kashmir से कोई वास्ता नहीं है, आपका kashmir से कोई वास्ता नहीं है।
हमारी kashmir हमारा kashmir हमारी शहरग है और kashmir जो ऑक्यूपाइड kashmir है ये हम वापस लेंगे
महबूबा जो कहें, फारूक जो कहें, मीर साहब जो कहें, ये हमारा इंटरनल मामला है, इससे आपका कोई लेना देना नहीं है,
pok लेने आ रहे हैं,
और ये kashmir हम वापस
एक परसेंट का लेना देना नहीं है।
pok लेने
आप इसमें
लेके रहेंगे।
आ रहे हैं उसकी फिक्र
kashmir
बिल्कुल इंटरफेयर
करो,
का फैसला कश्मीरी
मत करिए, ये भारत का अभिन्न अंग
pok
करेंगे, ना आप
था, है,
लेने आ रहे हैं उसकी गिलगित
करेंगे ना मैं करूंगा।
रहेगा।
बाल्टिस्तान ले जाएंगे
ये कई बार भारत आपको बता
ये बात ज़हन में रखिए
उसकी फिक्र करो, kashmir भूल
चुका है, आपको इस
कि kashmir का
जाओ, kashmir की
पर बोलने की कोई जरूरत
फैसला और लोग नहीं
स्टोरी खत्म है।
नहीं है।
कर सकते, kashmir का
प्रफुल्ल बख्शी साहब, प्रफुल्ल
pok और गिलगित
फैसला kashmir के
बख्शी साहब,
बाल्टिस्तान लेने।
तय करेंगे।
प्रफुल्ल बख्शी साहब, क्या pakistan बौखला गया है? इस तरीके की बात कर रहा है, इस तरीके के हथकंडे अपना रहा है, आतंकवादी भेज रहा है, पूरी पूरी ट्रक उड़ा दी गई, संदेश साफ है।
देखिए ऐसा है, pakistan का ये पुराना गेम है, ये खुद कहते हैं कि we'll bleed with thousand cuts, ये तरीका है उनके। जनरल परवेज मुशर्रफ ने डायरेक्टली कहा था कि ये आतंकवादी हमारे चैंपियन है, हमने इनसे काम कराना है और pakistan के पास कोई चारा नहीं है, वो यही करते रहेंगे। देखिए ऐसा है, pakistan की आर्मी करा रही है क्योंकि pakistan की आर्मी सत्ता में रहना चाहती है, कंट्रोल करना चाहती है, और जितने हमारे लोग फ्रेंड्स आते हैं वो मारे डर के बोलते नहीं है क्योंकि हम डीब्रीफिंग होगी शाम को।
बिल्कुल बख्शी साहब, बख्शी साहब देखिए, अली शाह साहब भी, मोहम्मद अली जी भी कुछ कहना चाह रहे हैं। मोहम्मद अली जी रिस्पॉन्ड करिए।
मोहम्मद अली जी, आपकी आवाज नहीं आ रही है। मोहम्मद अली जी, शायद आपका माइक म्यूट है, एक बार आप माइक अगर अपना फिर से
नहीं साहब
बोलिए बोलिए।
आवाज आ रही है आपको? हेलो, अच्छा, तो सबसे पहले मैं हमारे यहाँ पे पाकिस्तानी भाई साहब से ये सवाल पूछता हूँ कि भाई आप मना
आप आप आपका ऑडियो म्यूट है मोहम्मद भाई, आपका ऑडियो म्यूट है, आवाज नहीं आ रही है, एक बार ऑडियो रीसेट करिए।
बताइए,
मैं वापस आपके पास आऊंगा, उससे पहले सुमित पीर जी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं और परिहार सर भी है।
म्यूट कर दूं तो म्यूट नहीं है।
परिहार सर आपके पास आऊं, उसके पहले सुमित पीर जी के पास चलता हूं।
जी जी
सुमित पीर जी, ये गुलाम अब्बास कह रहे हैं kashmir का मामला, गुलाम अब्बास कह रहे हैं वहां महबूबा का मामला, इनसे क्या लेना देना है? ये अपना मुल्क संभाल नहीं पा रहे हैं, चीन से पैसा ले रहे हैं रोटी खाने के लिए, प्याज की कीमतें हाई हैं, चीन के गुलाम बन चुके हैं, बात kashmir की कर रहे हैं।
देखिए देखिए रजत भाई, एक मिनट दीजिएगा, मैं जरा इनको समझा दूं।
बिल्कुल अब्बास साहब, अब्बास साहब समझ अब्बास साहब समझिएगा।
अब्बास साहब को, बहुत आलिम है ये अब्बास साहब। देखिए एक ही मसला है kashmir का, जहां जहां तक बात है वो है pok. pok लेंगे और गिलगित बाल्टिस्तान लीजिए। जो हमारा kashmir है वो हमारा था, है और रहेगा। इसीलिए आपके इमरान खान नियाजी को सपने आ रहे, ख्वाबों में घबरा रहे हैं वो। pakistan की कहानी तो यह है, तीन अल्फाजों में बोलूंगा, भिखारी pakistan, कटोरा खान और सामने कब्रिस्तान। ये आपकी हकीकत है। कुछ भी कर लो, कैसे भी देख लो, वहीं खत्म होंगे। आपके पास एक बिलियन एक बिलियन का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है नहीं, चाइना की भीख पे रहते हो, उन्नीस परसेंट फूड इन्फ्लेशन, चौंतीस percent food inflation, hyper inflation की स्थिति में हो, तीन दिन का पेट्रोल नहीं आपके आर्मी के पास, किस kashmir की बात करते हो? और जितने भी यहां लोग kashmir वश्मीर के, हम उनको देख रहे हैं, हम उनको देखेंगे, आप उनकी चिंता ना करें। आप अपनी सोचो, ये सो ये देखो कि किस दिन किस टाइम हम गिलगित बाल्टिस्तान और pok लेंगे, और आपकी बार लावलपिंडी पे और रावलपिंडी और कराची भी लेंगे। जी एच क्यू पे तिरंगा लहराएगा, उसकी फिक्र करो। चाइना से बचो, उसकी फिक्र करो, अपने जवान को बचाओ, उसकी फिक्र करो।
की बात भूल जाएंगे मेरे भाई, की छाती जो है ना वो सुकड़ के दो इंच पे आ जाएगी जैसे
बाकी जितने आप ये जिहादी और आतंकवादी देख रहे हैं, हम सक्षम है उनको निपटने के लिए, हम सक्षम है उनको निपटने के लिए। देखिए आप कहते हो बालाकोट में कौवे मरे थे, आप कहते हो uri हुई नहीं, चारों जंगे आप जीत गए है ना, आपके इतनी बड़ी आर्मी है। और ये जो आपके जनरल ये जो तमगे लगाते हैं, भाई एक बार बताइए अब्बास साहब किस जंग में जीते थे? ये जंग तो बता दो, दुनिया को बता दो, हमें बता दो, हम भी थोड़ी हिस्ट्री ज्योग्राफी सीख ले।
दोनों
किस जंग में
पीर साहब, पीर
हाथ चुप करके मेरी ऑडियो
आपने ऐसी
साहब,
बोल दीजिएगा जरा, मेरी
वीरता का काम किया था कि इतने
पीर पीर
ऑडियो बोल दीजिएगा फिर मैं
बड़े तमगे लगा के घूम
साहब, आप
जवाब देता हूँ।
रहे हो भाई?
आपने इतना
मेरी
ये आए कहां से
लंबा चौड़ा
ऑडियो बोल
भाई?
सवाल, इतना लंबा चौड़ा एक्सप्लेनेशन दे दिया है pakistan के बारे में।
दीजिएगा, जवाब देता हूँ।
एक बार मुझे लगता है कि गुलाम अब्बास को मौका मिलना चाहिए बताने के लिए जो आपने बताया है पीर साहब। गुलाम अब्बास, सुन लिया आपने, हकीकत सुन ली।
मैंने सुन लिया, मुझे जवाब दो दीजिए।
मैं जवाब देना चाहूंगा। पहली बात तो ये कि ये जो कह रहे हैं ना कि आजाद kashmir की और गिलगित बल्तिस्तान की बात कर रहे हैं, मेरे भाई मैं आपको सिंपली एक चीज कह रहा हूं कि इधर रेड लाइन है, ये जो लाइन ऑफ कंट्रोल है, ये रेड लाइन जिस दिन हुई ना तो उस दिन ना आपके मंदिर में घंटियां बजेगी ना घास उगेगी।
जी।
ये मैं आराम से प्यार से मशवरा दे रहा हूं, आगे आपकी मर्जी है, आप आना चाहें मोस्ट welcome, आपका ऐसा स्वागत होगा कि आप याद रखेंगे।
अरे बालाकोट नहीं आ गए भाई साहब, uri में नहीं आ गए, चार जंगे जीत लिया, चार जंगे हार गए आप।
अबे चुप करो, मेरी बात सुनो, मैं आपकी बात सुनता रहा हूं, आप मेरी बात सुनो, हिम्मत रखो, हिम्मत रखो भाई, हिम्मत रखो।
किस रेड लाइन की बात कर रहे हो आप? इंतजार अब्बास साहब, आप इंतजार करो हम कब आएंगे, आप केवल इंतजार करो हम कब आएंगे, चिंता मत, हम आ रहे हैं, जरूर आएंगे।
आप मुझे ये बताओ, आप मुझे ये बताओ कि अभी नंदन चाय पी के गया था, आप चाय पीने कब आ रहे हो? आप चाय पीने कब आ रहे हो?
इसलिए आपके खान साहब इमरान खान नियाजी को सपने आते हैं, ख्वाबों में डर जाते हैं।
आप
आएंगे भाई साहब, बालाकोट आए थे ना, बालाकोट आए थे नहीं आए थे, uri आए थे नहीं आए थे, चार जंगे हार गए नहीं हार गए।
ख्वाबों
अब ये बताओ कारगिल में आपके सिपाही मरे या जिहादी मरे, कौन मरे? आप तो ऐसा मुल्क हो अपने सिपाहियों की डेड बॉडी तक ले लेते थे।
मैं
हमने उनका पूरा क्रियाक्रम किया इस्लामिक तरीके के कारण, क्योंकि हम इंसानी हकूक को मानते हैं, वो भी अपने देश के सिपाही थे, हम भी अपने देश के सिपाही, हम इंसानियत को मानते हैं। आपकी तरह नहीं है कि अपने सिपाहियों को छोड़ दें मरने के लिए। अरे ये जो जिहादी आपको ये आपको किलो के भाव लाते हो, क्या होता है इनका?
यार।
यहाँ आते हैं, इनकी शेल्फ लाइफ तीस दिन, साठ दिन, नब्बे दिन है, हम इनको खत्म कर देते हैं, आप नए भेज दोगे।
सुमित पीर, आप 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 बोल रहे हैं और मुझे लगता है कि शायद आज गुलाम अब्बास के पास भी इतने शब्द नहीं होंगे कि वो pakistan को डिफेंड कर पाए।
आपने देखा दिवाली के दिन आपके बंकर का क्या हुआ, पूरे इंटरनेशनल मीडिया में खबर है, आपके बारह सिपाही मरे, बारह। क्या क्या बोल रहे हो आप? कितना बोलूं मैं, कितना बोलूं मैं अब्बास साहब, मुझे शर्म आती बोलने में।
मैं इस बहस में जे एस परिहार साहब को लाना चाहूंगा।
अरे भाई
परिहार सर, पीर साहब एक मिनट आ रहा हूं। परिहार सर, जो ये घटना हुई है, अगर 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 एक एक आम नागरिक के नाते मैं समझने की कोशिश करूं तो क्या ये माना जाए कि चाहे वो पाकिस्तानी हुकूमत हो, आर्मी हो pakistan की, I S I हो, आतंकवादी संगठन हो, ये पिछले एक साल में अपने किसी भी मंसूबे में कामयाब नहीं हो रहे थे, इसलिए ये कोशिश की गई कि आतंकवादियों को भेजा जाए, शेलिंग्स की जाए गांव के रास्ते, सांबा सेक्टर के रास्ते, उसके बाद आतंकवादियों का इन्फिल्ट्रेशन हो, वो अंदर आए और बड़ी साजिश को अंजाम दे। लेकिन सुरक्षा एजेंसियां, चाहे वो इंटेलिजेंस इनपुट हो, पैरामिलिट्री फोर्सेस हो, पुलिस हो जम्मू एंड kashmir की, या फिर अब आर्मी हो, सब इतने तैनात थे कि सही समय पर इस पूरे मिशन को नेस्तनाबूद कर दिया।
देखिए, मैं आपको एक बात स्पष्ट कहना चाहता हूं कि दो हज़ार उन्नीस अगस्त के बाद में जिस तरह से नॉर्दर्न kashmir का जो पार्ट है उसमें आतंकवादियों के इन्फिल्ट्रेशन के सारे साइट्स और उनके हाइड आउट्स पूरे डिस्ट्रॉय किए जा चुके हैं और अब इसी वजह से उन्होंने अपने वहां से लॉन्चिंग पैड वगैरह सारे शिफ्ट कर रहे हैं और शकरगढ़ एरिया में इंटरनेशनल बॉर्डर क्रॉस करके वहां उन्होंने एक हाईटेक ट्रेनिंग कैंप लगाए हुआ है, इंस्टीट्यूशन चला रहे हैं, जिसमें कि वो जैश ए मोहम्मद, लश्कर ए तालिबानी, आईसिस वाले लोगों को आर्मी और I S I वहां पर ट्रेंड करती है। और वो अब उसको वहां से कठुआ, साउथ जम्मू से और पंजाब बॉर्डर से लेके निकाल के उसको वो डलहौजी और इस तरफ से एंटर करने की कोशिश करते हैं। तो ये उनकी सोची समझी चाल है। और जब भी pakistan टूटता है, आज की डेट में pakistan में कोई गवर्नेंस नहीं है। इमरान खान कहाँ बैठे हुए उन्हें खुद ही पता नहीं। आर्मी पे भी नवाज शरीफ और भुट्टो की पार्टी हमले कर रही है, इनके ऊपर डेट पड़ा हुआ है, चीन का दबाव है, तो ये पूरे बौखलाए हुए हैं। तो ये इनकी हरकतें जो है चलेंगी, इसको मैं समझता हूं कि ये समझने वाले नहीं है। और जैसा कि होता है कि आप ऊपर से कटिंग कर दीजिए, जड़ तो बनी रहती है।
बिल्कुल ठीक है ठीक है ठीक है परियार साहब, आप आपने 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 बिल्कुल सटीक विश्लेषण किया इस पूरी घटना का।
तो मैं अब्बास भाई साहब को मैं स्पष्ट रूप से बताना चाहता हूं कि अब समय आ गया।
हमारे साथ मोहम्मद अली शाह साहब भी है। मोहम्मद अली शाह साहब, आपका ऑडियो नहीं आ रहा था, मुझे लगता है शायद अब ऑडियो वापस आ गया है। शाह साहब, सैल्यूट है फोर्सेस को, बड़ी साजिश थी लेकिन सैल्यूट करते हैं हम अपनी फोर्सेस को। एक बड़ा आप कह सकते हैं जो साजिश थी उसको सुबह पांच बजे नाकाम और निस्तो नाबूद किया है।
जी हाँ, देखिए मेरा ऐसा मानना है।
मानना है, मेरे को लगता है कि अभी अट्ठाईस नवंबर से बाईस दिसंबर तक डी डी सी इलेक्शन होने वाले हैं वहां पे, डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, इसको डिस्टर्ब करने के लिए आ सकते हैं। कोई भी बड़ा बड़ा इनका मकसद होगा इनका, लेकिन हमने वहीं पे इनको इंटरसेप्ट कर दिया। तो वे पांच बजे हमने सबको पूरे वहां पे हथियार, एमुनेशन सब बरामद कर दिए। अब जो हमारे गुलाम साहब जो है वहां पे बोल रहे हैं कि भाई ये kashmir के इंटरनल लोग हैं और ये pakistan में नहीं है, इनको मैं बिल्कुल चैलेंज करता हूं, उनको मैं दावा देता हूं कि ये क्या बात करते हैं भाई। आपको मालूम नहीं कि आपके अंदर मुल्क के अंदर क्या हो रहा है, आपको ये नहीं मालूम है कि आपके अंदर के मुल्क के अंदर क्या हो रहा है, और अब बाहर के मुल्कों की बात कर रहे हैं। सन नाइनटीन नाइंटी नाइन में कारगिल युद्ध में, अरे आ, भाई आप लोगों ने
मैं आपको चैलेंज को एक्सेप्ट करता हूं। मेरी मेरा मेरा मेरी बात सुनिएगा,
मोहम्मद अली मोहम्मद अली
अपने फौजियों
मेरी बात सुनिएगा
आपका चैलेंज एक्सेप्ट
को
मोहम्मद अली साहब,
किया है।
पहचानने से इनकार कर
मेरी बात सुने,
मोहम्मद अली मोहम्मद अली
दिया था।
अब मेरी बात सुनिए,
आपका चैलेंज आपका
इकहत्तर की लड़ाई में
अब अब अब
चैलेंज गुलाम अब्बास ने एक्सेप्ट
अपने
अब, अब मेरी
किया है।
पचानवे
मेरी बात तो
एक
थाउजेंड
सुन लें।
छोटा, सिर्फ तीस सेकंड के लिए, सिर्फ तीस सेकंड के लिए आपको रोक रहा हूं।
आप।
हेडलाइंस के बाद वापस आते हैं। आपका चैलेंज उन्होंने एक्सेप्ट किया है, हेडलाइंस उसके बाद वापस बहस।
सह प्रायोजक हैं Lab Care, I T spares and peripherals.
Bihar के शिक्षा मंत्री मेवालाल चौधरी ने दिया इस्तीफा। मेवालाल चौधरी पर लगे हैं भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप। जम्मू के नगरोटा में जैश के चार आतंकी ढेर, kashmir घाटी को दहलाने की बड़ी साजिश नाकाम। ए के सैंतालीस के साथ भारी मात्रा में हथियार बरामद।
जम्मू में गुपकार के बहाने कांग्रेस पर बरसे योगी आदित्यनाथ, कहा अलगाववादियों के साथ है हाथ, देश की अस्मिता से हो रहा खिलवाड़। कोरोना के बढ़ते मामलों को लेकर केजरीवाल सरकार का बड़ा ऐलान, दिल्ली में मास्क नहीं पहनना तो लगेगा दो हजार रुपए का जुर्माना। सभी प्राइवेट अस्पतालों के अस्सी फीसदी बेड कोरोना के लिए रिजर्व। पश्चिम बंगाल में राज्यपाल और मुख्यमंत्री के बीच जुबानी जंग, बीजेपी कार्यकर्ता की हत्या पर बोले राज्यपाल, सियासी हिंसा बर्दाश्त नहीं। ममता का जवाब, बाहरी गुंडे कर रहे हैं हिंसा। वापस स्वागत है आपका। एक बड़ी बहस कर रहे हैं नगरोटा में जिस तरीके से सेना ने pakistan के जैश के आए चार आतंकवादियों के मंसूबों को नष्ट किया, निस्तो नाबूद किया और पूरी पूरी ट्रक में ही विस्फोट लगा के बता दिया, सुबह का पांच हो, रात का बारह हो, किसी भी वक्त हो, नो एंट्री है उन लोगों के लिए जो दहशत फैलाना चाहते हैं। एक लंबा चौड़ा पैनल हमारे साथ जुड़ा हुआ है। जेकेएस परिहार साहब है, प्रफुल्ल बख्शी साहब है, विंग कमांडर साहब हमारे साथ हैं, मोहम्मद अली शाह साहब हमारे साथ हैं, सुमित पीर kashmir मामलों की जानकार है, साथ ही साथ pakistan से गुलाम अब्बास हमारे साथ हैं। मैं वापस मोहम्मद अली शाह और गुलाम अब्बास के पास आना चाहूंगा क्योंकि उस वक्त हेडलाइंस आ गई थी। मोहम्मद अली शाह साहब, एक बार चैलेंज फिर से दे दीजिए, और गुलाम अब्बास पहले इस चैलेंज को स्वीकार कर चुके हैं हेडलाइंस पे जाने से पहले, एक बार चैलेंज रिपीट कर दीजिए, उसके बाद जवाब लेता हूं गुलाम अब्बास से।
अब्बास साहब, आपको मालूम दिक्कत कहाँ आती है? सुनिए बात सुनिए एक बात, आपको मालूम नहीं है कि आपके खुद के मुल्क के अंदर क्या चल रहा है। जब आपको ये नहीं मालूम कि आपके अंदर के मुल्क के अंदर क्या चल रहा है, आप कैसे बाहर के देशों की बात कर रहे हैं। अभी मैं आपको दूध का दूध पानी का पानी कर दूंगा। दस दिन पहले मैं राशिद साहब के साथ इसी चैनल पे इसी प्रोग्राम में था, इसी टाइम पे एक pakistan से जनाब थे, आपके ही भाई साहब थे, वो कहते हैं pakistan में कोई सिविल वॉर नहीं हो रहा है। सुमित पीर भी था सब थे मेरे साथ। अमन चैन से हम जी रहे हैं, कोई सिविल वॉर नहीं हो रहा है। और यहीं पे ही टीवी स्क्रीन पे दिख रहा है बम धमाके हो रहे हैं, सिलेंडर फट रहे हैं और यहाँ पे सिविल वॉर हो रहा है। आपकी फौज आई जी पी को उठा के ले जाती है और वहां पे सिविल वॉर शुरू हो जाता है। वो के जनाब कहते हैं कि भाई नहीं, यहाँ पे सब अमन चैन से जी रहे हैं। और हमने मिलके ताली भी बजाई थी इस बात पे कि वाह वाह भैया वाह, क्या अमन शांति है ये, क्या ये आपके लिए नॉर्मल बात है?
जरा जवाब ले लीजिएगा।
अब आप कहते हैं कि ये लोग जो आज सुबह ढेर हुए, ये पाकिस्तानी नेशनल नहीं थे, ये kashmir थे।
नहीं थे। मोहम्मद अली शाह साहब, आपने आपने एक चैलेंज दिया है, आपने एक आरोप लगाया है।
ये ब... अच्छा अच्छा ठीक है, तो ये बताइए ये बताइए ये बताइए आप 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 जादू में यकीन रखते हैं क्या?
मोहम्मद अली शाह साहब, आपने एक चैलेंज दिया है, एक आरोप लगाया है। गुलाम अब्बास, गुलाम अब्बास रिस्पॉन्ड कीजिए।
आप जादू में यकीन रखते हैं क्या? इनके पास जो दवाइयां बरामद हुई, जो चीजें बरामद हुए,
वो भी pakistan की है, सैटेलाइट फोन मिला है, ए के सैंतालीस मिली, सारा प्रमाण है, जहां कहिए जब कहिए सब हाजिर हो जाएगा, सारा प्रमाण है।
कबूल कर दिया भाई, कबूल कर दिया, कबूल कर दिया
गुलाम अब्बास जवाब दीजिए, पाकिस्तानी नहीं थे तो क्या चीन से आए थे?
अब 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 मोहम्मद अली शाह साहब को कहिएगा कि थोड़ा सा पेशेंस रखिएगा, बीच में इंटरप्ट ना कीजिएगा मेरे भाई। आपने चैलेंज किया, मोस्ट welcome, मैं आपको जवाब देता हूं एक एक चीज का। आपने कहा कि pakistan में क्या सिविल वार नहीं हो रही, बी बी सी, फॉक्स news, सारे इंटरनेशनल अदारे, मैं आपको चैलेंज देता हूं कि उनकी रिपोर्ट्स आप यहाँ पे चलाएं कि जो आपने खबरें चलाई कि यहाँ पे पुलिस और फौज आमने सामने एक दूसरे पे फायरिंग कर रही है, एक इंसिडेंट भी हुआ। हाँ, ये इंसिडेंट जरूर हुआ था आई जी का वाकया, लेकिन कोई सड़कों के ऊपर क्लैश की जो आप फुटेज चलाते रहे, मेरी बात सुन लीजिएगा, वो एक एक सच साबित कर दीजिएगा, मैं जर्नलिज्म छोड़ दूंगा मोहम्मद अली शाह साहब, मैं आपसे, ये मेरा वादा है, ठीक है। और मैं आपको आपको अगर अभी कहते हैं तो मैं अभी अपने बंदे को कहता हूं आपको रिपोर्ट्स बी बी सी, C N N सब की जो फैक्ट चेक रिपोर्ट आई कि इंडियन मीडिया ने झूठी खबरें चलाई, वो मैं दिखा सकता हूं। पहली बात। दूसरी बात, आगे चलते हैं।
भाई।
अब एक एक मेरी मोहम्मद अली शाह साहब, एक मिनट, एक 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 सवाल, एक एक सवाल का दे दीजिए ना मेरे को।
मैं इंटरप्ट नहीं करा, आपने बोला हाँ बोलिए।
दूसरी बात, तो कहा कि मैं आप
आ, आप बिल्कुल ले नहीं पाएंगे, आप आप आप, आप मेरे से बहस नहीं कर पाएंगे, मैं आपको पहले ही बोल रहा हूं, मैं आपको, आप नहीं ले पाएंगे मेरी मेरी बात, आप मेरी बात का जवाब दे नहीं पाएंगे।
आप, आप किस आप मेरे भाई मोहम्मद अली शाह साहब, मैं एहतराम से कह रहा हूं, एहतराम से कह रहा हूं कि आप किस बात बोलिए, मैं आपके सामने एक चीज रखूं, मेरी बात पूरी होने दीजिए, उसके बाद जो मर्जी बोलो भाई साहब बोलिएगा।
आप भाई साहब, आप भाई साहब, आप आप, आप फैक्ट को आप कबूल कर लीजिए, आप मेरे से बहस नहीं कर पाएंगे क्योंकि आपके पास फैक्ट नहीं
मेरे मुंह में मेरे
गुलाम
है,
डाल लिया आपने, आपने मेरे
गुलाम देखिए,
आपको मालूम नहीं
मुंह में
मुद्दा ये था,
है कि
डाल लिया बात। मेरे
चैलेंज
आपके घर में क्या हो रहा
भाई बात
ये था,
है।
सुनो ना,
अरे
गुलाम गुलाम
बात सुनो ना, चुप करके
पहले अपने जरा
गुलाम
बात सुनो आप,
गिरबान
मुद्दा ये है,
आप बात करके
में झांक के देखिए, जब आप अपने गिरबान में झांक
गुलाम
चुप करके सुनो, बात पूरा
के देखेंगे
गुलाम गुलाम एक
ले।
और आप देखेंगे कि
मिनट, शाह साहब एक मिनट, मोहम्मद
अबे भाई
आपके खुद के
अली शाह साहब
एक मिनट
मुल्क में क्या हो रहा
एक मिनट,
यार,
है।
मोहम्मद अली शाह साहब एक मिनट। गुलाम गुलाम मुद्दा ये है, आपने कहा ये पाकिस्तानी नहीं थे, kashmir के रहने वाले थे, सैंतालीस बरामद हो गया, सैटेलाइट फोन बरामद हो गया, हथियार बरामद हो गए, सब कुछ बरामद हो गया, जैश के चारों आतंकवादी है।
मैं इस पे आता हूं।
यही चैलेंज था कि आप बताइए कैसे प्रूफ कर देंगे कि ये पाकिस्तानी नहीं है।
रजत भाई, पहली बात तो ये कि मोहम्मद अली शाह साहब सुनिएगा, धीरज रख के सुन ले सिर्फ, उसके बाद करते हैं।
हाँ बोलिए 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 बोलिए।
ये pakistan आठ लाख आपने कोई ऐसी कोई ऐसी स्टेट है कि जहां पे प्रेसिडेंट रूल हो, आप ह्यूमन राइट्स की करते हैं, सबसे बड़ी जमहूरियत की बात करते हैं, आपने आज तक ये नहीं कहा कि वहां खत्म कर इस्तेमाल करो।
कुछ मुझे लगता है कनेक्शन में दिक्कत है, कुछ आवाज में दिक्कत है, हम वापस लौटेंगे
दूसरी बात, आपने कहा कि kashmir
कैसे करेंगे आप ये गुलाम अब्बास साहब, आप
गुलाम अब्बास के पास। सीधे चलते हैं इस वक्त प्रफुल्ल बख्शी साहब के साथ। बख्शी साहब, बख्शी साहब समझना चाहते हैं, तीन सौ सत्तर हट गया, पैंतीस ए हट गया, एक साल में कोई बड़ी वारदात जम्मू एंड kashmir में नहीं हुई। सेना ने मुंह तोड़ जवाब दिया हो, चाहे वो loc हो चाहे एलएसी हो, वहां का जो यूथ जो पत्थरबाज बन रहा था वो भी मेन स्ट्रीम में लौट रहा है। जितने भी अलगाववादी नेता थे सबके आप कह सकते हैं पैरों को रोक दिया गया है। कोई अलगाववादी नेता नहीं है, कोई यूथ सड़क पे नहीं है, कोई पत्थरबाज नहीं है, कोई एंटी इंडिया स्लोगन नहीं है। तो क्या इन सब चीजों से चौतरफा pakistan के ऊपर ही प्रेशर है कि जिस तरीके की वो हरकतें करता था kashmir के अंदर, वो सब मोदी सरकार ने बंद कर दी है और बार बार कहा है छेड़ोगे तो छोड़ेंगे नहीं। बख्शी साहब।
ये बिल्कुल ठीक है, ये सारे के सारे जो हैं इनके जो चोंचले हैं सब एक्सपोज हो गए हैं। और बात सारी ये है, ये जो जितने अलगाववादी वगैरह थे इन सबको अब टोटल कंट्रोल किया, थोड़े से नंबर के थे और उनको सीधा जमीन पे ले आए हैं, चमन में आ गए हैं, उनकी आंखें खुल गई हैं और उनको पता चल गया है कि क्या गेम है, क्या pakistan कर रहा है। और pakistan अपनी तरफ से जो फाइनेंस मिल रहा था उनका हिस्सा इनको देने की कोशिश कर रहे थे, बरगला रहे थे, उनको उसको भी ठुकरा दिया है, सारे यूथ ने इनको ठुकरा दिया है। अब देखिए हमारे जो फौज में यूथ आ रहा है, पुलिस में जो यूथ जा रहा है, वो सारा का सारा इनके पीछे पड़ा हुआ है। अब ये इनके इनको खुद पता चल गया, पर इनके ऊपर प्रेशर अभी तक बाकी है। I S I और आर्मी इनके ऊपर प्रेशर लगा के बैठी है कि तुम अपना काम जारी रखो, क्योंकि आर्मी की सत्ता हिलती है, आर्मी का जो है कंट्रोल हिलने लग गया है pakistan से। मैं तो इनको ये कहूंगा, मौका मिला है, डेमोक्रेसी को आने दो, हम मिलके आपकी आर्मी को ठंडा करते हैं। ठंडा करने का मतलब है उनको सत्ता से निकालते हैं, डेमोक्रेसी लेके आते हैं, ताकि pakistan से आए हुए हमारे पत्रकार हमको धन्यवाद, thank you बोलेंगे। मैं आपको दिल से बात कर रहा हूं, मैं चाहता हूं आपके यहाँ पे
गुलाम गुलाम <clears throat> बख्शी साहब सीनियर आदमी है और एक हिदायत आपको दे रहे हैं, सजेशन दे रहे हैं, आपकी मदद करना चाहते हैं, क्या आपको ये मदद स्वीकार है?
अच्छा रजत भाई, पहले इनको कहें बख्शी साहब को कि प्रेसिडेंशियल रूल जो kashmir में लगा हुआ है ना, वहां पे डेमोक्रेसी बहाल करवा दे, चाहे अपने इंटरनल भी करवा दे।
सब डेमोक्रेसी, देखिए चुनाव होने जा रहा है, बा, बात सुनिए गुलाम गुलाम बात सुनिए, वहां चुनाव होने जा रहा है, बाकायदा पॉलिटिकल पार्टीज एक्टिव हैं, पॉलिटिकल पार्टीज बयान देती हैं, सब कुछ करती हैं।
पहली बात ये प्रेसिडेंशियल रूल, अब भाई वो किस चीज का पंचायत का पंचायत इलेक्शन हो रहे हैं, पंचायत इलेक्शन हो रहे हैं, प्रेसिडेंशियल प्रेसिडेंशियल रूल लगा हुआ ये नहीं लगा हुआ भाई, प्रेसिडेंट रूल लगा हुआ ये नहीं लगा हुआ, ठीक है ना, आगे चले ना आगे।
अब आप क्यों कह रहे हो कि प्रेसिडेंट रूल है? मैं तो बता रहा हूं वहां चुनाव होने जा रहा है और खास तौर से देश के हुक्मरानों ने कहा है कि आने वाले छह महीने आठ महीने के अंदर जमहूरियत वहां पर होगी, वहां पर विधानसभा फिर से बनाई जाएगी, वहां राज्यसभा के चुनाव होंगे और उसकी शुरुआत हो चुकी है।
अच्छा एक मैं ऑफर देता हूँ रजत भाई, एक मैं ऑफर आपको भाई, एक मेरी बात सुन, एक ऑफर आपको मैं देता हूं, आपको, आपके चैनल को और आपके पैनलिस्ट को। मैं आपको इनवाइट करता हूं अपने चैनल की तरफ से, अपनी जात की तरफ से, कि आप सब लोग अपना कैमरा, आप सब लोग pakistan आए, मैं आपको kashmir लेके जाता हूं, जहां पे आप घूमना चाहें आप घूमेंगे। आपसे ये मुझे दरख्वास्त है कि आप हमें इनवाइट करें और हमें भी वहां पे आजादी दें। मैं आज आपको चैलेंज देता हूं कि देख लेते हैं आप यहाँ पे आके दिखाएं कि क्या हालात है और हम वहां के हालात दिखाते हैं, देख लेते हैं कि क्या हालात है।
देखिए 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 हो सकता है गुलाम गुलाम ठीक है, आप आपने एक वैलिड पॉइंट कहा, आपने एक वैलिड पॉइंट कहा, मैंने आपकी बात
चैलेंज को एक्सेप्ट कीजिए।
मैं मैं जवाब दूंगा।
मान ली, मैंने मैंने आपकी बात मान ली। मोहम्मद अली साहब आप आऊंगा आपके पास भी, पीर साहब आपके पास भी आऊंगा।
देखिए, हो सकता है मैं वहां ना आ पाऊं, मैं वहां ट्रेवल ना कर पाऊं, यह भी हो सकता है कि आपको परमिशन ना हो, आप यहां ना आ पाओ, लेकिन मीडिया यहां पे भी है गुलाम, मीडिया pakistan में भी है, इंटरनेशनल मीडिया है, डेली तस्वीरें हम देखते हैं pakistan की रोड पर क्या हो रहा है, डेली बाइट आती है, कितने रुपए किलो प्याज बिक रहा है, इमरान खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस आती है कि हमको जो हमने उधार लिया था, उधार पे जो ब्याज था वो ब्याज चुकाने के लिए भी हमको चीन के आगे चीन के आगे गिड़गिड़ाना पड़ा।
नहीं, मैं आपकी मैं आपकी परमिशन मेरे हाँ, आप आप नहीं सकते कि आपके इकोनॉमी आप
ये सब टीवी पे, यानी हमको वहां आने की जरूरत नहीं है, वहां क्या है सब कुछ सामने है। सीधे चलेंगे जेकेएस परिहार साहब के साथ।
भाग
परिहार साहब, परिहार साहब, pakistan कैसे मानेगा? बिल्कुल क्लियर बता दीजिए कैसे मानेगा? डेली आतंकवादी भेजना मंसूबे हिंदुस्तान नष्ट कर देगा, लेकिन क्या वो वक्त आ गया है कि एक बार एक कड़ा सबक pakistan को फिर से देने की जरूरत है?
देखिए, मैं प्रधानमंत्री narendra modi से बहुत ज्यादा असंतुष्ट हूं, क्योंकि वो वो सब कुछ कर सकते हैं, वो नहीं कर रहे हैं। pakistan को सबक देने के लिए narendra modi को इंदिरा गांधी बनना ही पड़ेगा और जितनी जल्दी वो बनते हैं, बलूचिस्तान को मान्यता दें क्योंकि ये pakistan का हिस्सा नहीं है, पख्तूनिस्तान को बाहर करें, दोनों pakistan से बाहर होते, pok को लीजिए। आप जो है pakistan को बख्शी साहब कोई डेमोक्रेसी का पाठ नहीं पढ़ा सकते हैं। pakistan के जीन में आर्मी है उन्नीस सौ सैंतालीस से, और ये आर्मी रहेगी जब तक pakistan ऐसे ही चलेगा। हमारा हक बनता है कि pakistan की अवाम को शांति देने के लिए उसको अलग अलग खंडन करें और इसको चौड़ी साड़ी करके करें, और जितना जल्दी करेंगे मैं समझता हूं यही pakistan का एक इलाज है।
आपने साबित कर दिया कि बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के पीछे आप जैसे लोगों का हाथ है, भारत का हाथ है। आज आपने मान लिया।
और हमारी सेना में, हमारी राजनीतिक नेतृत्व में पूरी इस बात की क्षमता है, मगर एक डिसीजन लेना है।
मैं इसका
मैं सोचता हूं बस अब ले ही लिया जाए तो ये हमेशा के लिए खत्म
मैं मैं, मैं आपको बताता
बख्शी साहब,
करें, और वही वही एक
हूं, मैं आपको इसका
बख्शी
इलाज है।
जवाब देता हूं।
मोदी।
साहब, बख्शी साहब, बख्शी साहब, जो कह रहे परिहार साहब, एक और बांग्लादेश बनने की तैयारी है अब, और साफ कहा है कि narendra modi को भी इंदिरा गांधी बनना पड़ेगा तभी सुधरेगा pakistan, बिना बने सुधरेगा नहीं।
चलो ठीक ठीक है। हेलो,
बख्शी साहब, परिहार साहब ने एक एडवाइस दी है, कहा है कि narendra modi को भी इंदिरा गांधी बनना पड़ेगा, जब तक नहीं बनेगा एक नया बांग्लादेश तब तक pakistan नहीं सुधरेगा।
वो तो देखिए एस ओ पी है, ये स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर है, ये करना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर काफी इनको समय दिया जाएगा, इनको चांसेस दिए जा रहे हैं। मैं तो कह रहा हूं कि हम जब हम भी जाने सब तैयार हैं और इन लोगों को समझाने को तैयार हैं, पर जब अगर टाइम आएगा तो वो भी कदम उठाया जाएगा जो कि इंदिरा गांधी ने किया था नाइनटीन सेवेंटी वन में। और इनके जो नाइंटी थ्री थाउजेंड प्रिजनर्स हुए हैं, फिर उनको फिर हम दोबारा किस तरीके से लेके आएंगे, इसका इस बार पूरी डॉक्यूमेंट्री बनाएंगे ताकि इनको ये शक ना रह जाए। ये तो लोग पैदा भी नहीं हुए थे तब, तो अब क्या भी क्या बोल रहे इन लोगों को कि क्या हुआ था उस समय, हमने तो देखा था। मैं जनरल नियाजी को जबलपुर में मिलके आया था, मुझे तो पता है कि वो क्या बोल रहे थे और उनको पता है कि क्या हालत हो गई थी। इन्होंने पूरी की पूरी औरतों को, बांग्लादेश की औरतों को जिस तरीके से इन्होंने पेश आए, इनके बंकर्स में औरतें मिल।
बख्शी साहब दूर नहीं है, आप आप उस वक्त भी थे और मुझे लगता है जब एक नया भौगोलिक ढांचा बनेगा, भूगोलिक स्ट्रक्चर बनेगा, नई सीमाएं बनेगी, मैं उम्मीद करूंगा कि बख्शी साहब उस वक्त भी आप हो। सुमित पीर साहब भी हमारे साथ है। पीर साहब, बार बार गुलाम अब्बास इस बात को कह रहे हैं कि kashmir में कैमरा लेके चले जाइए, आप यहां आ जाइए, हम वहां जाके देख लीजिए, वहां जमहूरियत नहीं है, प्रेसिडेंट रूल लगा हुआ है।
बिल्कुल जी
ऐसी तो कोई घटना हमने kashmir में देखी नहीं जिससे ये लगे कि हाँ वहां के लोग मेन स्ट्रीम से जुड़े नहीं है।
जी
ऐसे कोई हमने बाइट्स नहीं देखा।
देखिए
हमने बाइट्स जो भी देखे वो pakistan के देखे, वहां पर देखा कि सड़कों पर लोग उतरे हुए हैं।
देखिए देखिए बिल्कुल जी, मैं मैं रजत जी इसका जवाब दूंगा।
जी पीर साहब।
देखिए, पहली बार अब्बास साहब जो हमारे दोस्त हैं, मित्र हैं, उनकी मजबूरी है, नहीं तो I S I वाले शाम को इनको घर से उठा ले जाएंगे और फिर ये मिलेंगे नहीं, फिर किसी शो पे दिखेंगे नहीं। पहली बात है। अब जहां तक हमारे kashmir की बात है, मैं इनको एक चीज बोलूंगा, pakistan और india एक दिन ही बना था ना, दो अलग अलग हुए थे। आज हम थर्ड बिगेस्ट इकोनॉमी है, थर्ड बिगेस्ट मिलिट्री पावर है, राइट। हमारे पास पांच आधे ट्रिलियन का, पांच सौ बिलियन का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है, आपके पास एक बिलियन का नहीं है। हमने तेरह करोड़ कोरोना के टेस्ट किए, आपने पचास लाख नहीं किए। आपका मेडिकल बजट, हमारा कोई भी आंकड़ा उठाइए भाई साहब, इन्फ्लेशन, हाइपर इन्फ्लेशन, आपकी परिस्थिति है, आप जिम्बाब्वे बनने जा रहे हो अब्बास भाई, जहां बारह बारह हजार रुपए की डाक
मैं आंकड़े आंकड़े का जवाब आंकड़े से ले।
अब्बास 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 अब्बास, देखिए पीर साहब बता रहे हैं, kashmir की जुबानी बता रहे हैं, पीर साहब बता रहे हैं kashmir की जुबानी बता रहे हैं, आप रिस्पॉन्ड करिए।
टिकट मिलती है, अठारह हजार रुपए का एक कप चाय मिलता है। चारों जंग हार चुके हो, सात जनरेशनें खराब कर चुके हो, सात जनरेशनें खराब कर चुके हो, सात जनरेशनें खराब कर चुके हो भाई।
सब तो बता दिया, कोविड पे हमने क्या किया, इकोनॉमी हमारी कहां है, मिशन हमारे चांद पर कहां तक पहुंच चुके हैं, साइंस में हम कितने आगे हैं, डिफेंस में कितने आगे हैं, राफेल आपके sir के ऊपर उड़ा रहे हैं, सब कुछ तो आपको बता दिया, अभी भी आप मानने को तैयार नहीं हो।
तुम तुम आप बताइए आपको क्या चाहिए। देखिए एक बार बताइए, अभी अभी इनको रजत भाई एक और बात बताऊंगा, one point five million ton, one point five million ton सेब हमने प्रोक्योर किया, सबसे ज्यादा हमने सैफरॉन प्रोक्योर किया।
क्या सही है क्या गलत है। हर दिन छुटपुट
kashmir का जी डी पी
अब
आतंकवादी भेजते हो और
आपके लगभग है
सुन ले,
हर दिन उनको निस्तो नाबूद करती
भाई, क्या
अब सुन ले,
सेना।
क्या बात कर रहे हो?
गुलाम गुलाम
अब सुन ले, अब
एक बात बताइए,
बोलिए।
अब सुन ले, अब सुन लेना मेरे
डिस्पोजेबल जहादियों को बेच के
हाँ
भाई,
kashmir थोड़ी ना
हाँ बोलिए
एक मिनट चुप कर जाए
मिलेगा भाई,
बोलिए बोलिए गुलाम बोलिए।
ना यार, मेरी बारी है भाई।
डिस्पोजेबल जहादियों को बेच के kashmir थोड़ी ना
पीर साहब पीर साहब
अच्छा, मैं आपको सिंपल एक
मिलेगा।
पीर साहब सुमित पीर
बात
जो आपकी
साहब सुमित पीर
कह रहा हूं,
आर्मी नहीं कर पाई वो
साहब
इनको कह के चुप
जिहादी
सुमित पीर साहब
करके
क्या करेंगे भाई?
एक बार सुन लेते हैं।
सुन लेना, सुनने भी की हिम्मत रखे ना।
सुमित पीर साहब एक बार सुन लेते हैं क्या कह रहे हैं गुलाम।
जी
अब
हाँ सुन ले, मेरी मेहरबानी, आपकी मेहरबानी।
हाँ सुन लेते हैं, बोलिए बोलिए अब्बास भाई बोलिए।
आपने कहा कि आपने कहा कि बहुत बड़ी आर्मी है आपकी, आपकी आर्मी हमने देख ली थी कि जब हमारे जे एफ सेवेंटी थंडर तैयारे आपकी जो ब्रिगेड हेडक्वार्टर को टारगेट करके आए थे ना, और अभिनंदन की वर्दी आज भी यहाँ पे पड़ी हुई है, अभिनंदन की वर्दी यहीं पे है भाई, कभी आइएगा
बिल्कुल सर बोलिए जी। अरे मिग ट्वेंटी वन ने एफ
जवान था,
दिखाएंगे।
सिक्सटीन अभी गिराया
दूसरी
बहादुर था, और आपकी
भाई।
बात, आगे चलिए, आगे चलिए,
संसद में कहा था कि अगर
हालत यह है लोगों ने
अरे
चौबीस घंटे
माटी को
याद है
अभिनंदन को
दबाना चाहता था,
ये ये
और पकड़ लेते तो भारत युद्ध कर देता, pakistan को निस्तो नाबूद कर देता।
ट्वेंटी वन ने एफ सिक्सटीन को गिराया, अभिनंदन को भूल गए।
ये खुद आपकी संसद में, पीर साहब रुकिए बता रहा हूं, पीर साहब एक मिनट, पीर साहब एक मिनट रुकिए बता दूं इनको पहले।
आपकी हमारे हर टेंट के बाहर आपकी तोप खड़ी है, मुंह नीचे तरह करके, खेमकरण भूल क्या क्या किस किस
pakistan की संसद में सांसद ने खुद खड़े होकर कहा था चौबीस घंटे अभिनंदन को और रख लेते तो पता चल जाता हिंदुस्तानी सेना क्या कर सकती है। आप सिर्फ pok की सोचते हो, लाहौर तक पहुंचने में सिर्फ
बड़े लोग
कुरैशी के पैर
दस मिनट लगता है।
और
कांप रहे थे, पसीना आ रहा था बाजवा को।
और एक बात और, एक बात और गुलाम आपको बता दूं, आपने मुझसे कहा था कैमरा लेकर आओ।
भाई साहब आपके सांसद कहते हैं, हम नहीं कहते।
गुलाम पीर साहब एक मिनट, आपने मुझसे कहा था कैमरा लेकर आओ, मुझे आने की कोई जरूरत नहीं है।
आपके सांसद कहते हैं, हम नहीं कहते।
मुझे मालूम है pakistan में इस वक्त क्या हो रहा है, क्या हालात है, खाने का क्या इंतजाम है, पेट्रोल के क्या रेट है, ये किसी से छुपा नहीं है।
आप बिरयानी भी लेंगे और बुलाएंगे।
लेकिन आप कभी भी आ जाइएगा, मैं आपको ओपन ओपन इनविटेशन देता हूं, आपका जब मर्जी होगी kashmir आ जाइएगा, कावा भी पिला दूंगा, डल झील भी मिला दूंगा, युवाओं से भी मिला दूंगा और बता दूंगा कि वो साफ कहते हैं नफरत
मैं मैं आप
खीर भी खिला देंगे, खीर भी खिलाएंगे।
pakistan की तरफ से थी, pakistan की तरफ से अब नफरत की कोई जगह नहीं है हिंदुस्तान के अंदर।
अरे आपने
जी हां, साफ कर दिया है। शाह साहब, शाह साहब वक्त बहुत कम है, मोहम्मद अली शाह साहब वक्त बहुत कम है, कुछ ऐड करना हो तो ऐड कर लीजिए।
अरे आपने अपनी सात नस्लें तबाह कर दी kashmir के चक्कर में।
फटाफट ये बोलूंगा कि गुलाम अब्बास साहब देखिए, आप अभी हम we are proud Indians, हम आप हिंदुस्तानी से बातें कर रहे हो और आपकी घबराहट से लग रहा है जिस तरीके से आप बात कर रहे हैं, है ना, घबराए हुए हैं, बौखलाए हुए हैं,
बिल्कुल घबराए हुए हैं शाह साहब, ठीक कहा, घबराए हुए हैं। और मैं फिर कहता हूं जब मर्जी हो, जब मर्जी हो गुलाम अब्बास कैमरा भी ले आइएगा, जिमी जिप भी ले आइएगा, पूरा सेटअप भी ले आइएगा, पूरी
मजबूर है भाई साहब, अब्बास साहब मजबूर है, क्या करें,
सुने
टीम भी ले
मजबूर है ये।
ना, और मेरी बात भी एक ले ले, एक मेरी बात ले, मैं एक एक बात एक बात एक।
आइएगा, पूरा kashmir घुमा देंगे, पूरी वादियां दिखा देंगे, कावा भी पिला देंगे। एक बड़ा पैनल हमारे साथ था, हमने समझने की कोशिश करी कि आखिर pakistan की बौखलाहट क्यों है। हमारे साथ pakistan से भी जुड़े थे लोग, हमारे साथ हिंदुस्तान के भी बेहतरीन चेहरे साथ थे जिन्होंने बताया कि ये pakistan I S I और हुकूमत की बौखलाहट है, लेकिन हिंदुस्तान और narendra modi ने साफ कर दिया है, छेड़ोगे छोड़ेंगे नहीं।